Hello everyone, welcome to LegalStix Law School. मेरा नाम है काशिफ खान और आज हम आपके लिए अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट लीगल अपडेट लेकर आए हैं। ये अपडेट है Allahabad High Court से। Allahabad High Court ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस को डिस्कस किया है जिसमें उन्होंने बताया कि Hindu Marriage जो है वो Dissolve नहीं हो सकती अगर कोई कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है प्रोसीडिंग में जो कि Section 125 CrPC में करी गई है। तो, तो इसी केस को आज हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, जाने कि इस केस में क्या इशू था, क्या आर्गूमेंट्स रखे गए और क्या जो है Court ने यहाँ पे कहा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं केस का नाम। केस का नाम है Rajni Rani versus state of UP. Allahabad High Court का ये डिसीजन है। division bench ने इसमें अपना जजमेंट दिया है। division bench में थे जस्टिस अश्वनी कुमार और जस्टिस सैयद कमर हसन रिजवी साहब। इन लोगों ने ये डिसीजन दिया है। केस में इशू की अगर हम बात करें तो दो इशू थे इस केस में। सबसे पहला इशू ये था कि क्या कोई कॉम्प्रोमाइज़ अगर Section 125 CrPC में होता है तो वो इनफ है किसी भी मैरिज को Dissolve करने के लिए। और दूसरा इशू ये था कि अगर कोई प्राइवेट रिस्पोंडेंट क्लेम कर रहा है तो क्या उसको क्लेम नहीं दिया जाएगा, उसका क्लेम जो है वो नॉन सूटेड होगा on the ground that she had contracted a second marriage. मतलब कि वही कोई वाइफ अगर अपने हस्बैंड से के मृत्यु के बाद उसकी पेंशन के लिए क्लेम करती है सरकार से, तो क्या अगर उसने कोई दूसरी शादी कर ली है तो उसको पेंशन नहीं मिलेगा। ये दो इशू जो हैं वो Court के सामने आए और जिस पे Court ने अपना जजमेंट दिया। सबसे पहले फैक्ट की बात करें थोड़ा सा, तो एक यहाँ पर पर्सन है भोजराज सिंह। भोजराज सिंह जो है एक जूनियर असिस्टेंट टीचर थे यूपी में। इनको 2012 में ये रिटायर हो गए थे बेसिकली, और ये इनकी डेथ हो गई थी 2021 में। डेथ के बाद इनकी जो पेंशन थी वो इनकी जो पहली वाइफ थी उषा देवी, उनको मिल रहा था। अब उषा देवी बेसिकली इनसे अलग हो चुकी थी, इनका जो है कॉम्प्रोमाइज़ हुआ था Section 125 में और ये इनसे अलग रह रही थी। इनका झगड़ा वगैरह मतलब शादी वगैरह सही से नहीं चल पाई और ये अलग रहने लगी। लेकिन जब पेंशन मिलने की बात आई तो फिर इनका नाम ही रिकॉर्ड लिस्ट में था तो पेंशन इन्हीं को मिलने लगी। लेकिन भोजराज सिंह ने एक दूसरी भी शादी कर रखी थी, ठीक है। अब ये जो दूसरी शादी थी, दूसरी शादी वाली जो वाइफ हैं बेसिकली, उन्होंने कहा कि हम इनके साथ इतने टाइम से रह रहे हैं, हमारा सब कुछ जो है इनके साथ रिलेशन है, हमारी दूसरी शादी हुई है इनके साथ, पहली वाली वाइफ तो बेचारी जा चुकी है, उनका कॉम्प्रोमाइज़ हो चुका है, तो उनकी जो है मैरिज है वो यहाँ पे माना जाएगा कि Dissolve हो गई है, तो पैसा जो है वो पेंशन का मुझे मिलना चाहिए, ना कि पहली वाइफ को मिलना चाहिए। जब ये मामला सिंगल जज बेंच के पास गया तो सिंगल जज बेंच ने जो पहली मैरिज थी उसकी लीगलिटी को चेक किया और यहाँ पे कहा कि जो भोजराज हैं और उषा देवी हैं इनके बीच में एक लीगली मैरिज तो हुई थी। सबसे पहले तो इन्होंने ये कहा। जज ने ये भी कहा कि जो मैरिज हुई थी वो Dissolve नहीं हो सकती या उसको हम लोग कैंसिल नहीं कर सकते या ख़त्म नहीं कर सकते अंडर Section 125 की प्रोसीडिंग में, क्योंकि वो जो है एक अलग नेचर की प्रोसीडिंग है, वहाँ पे मेंटेनेंस की बात की जाती है, वहाँ पे कभी भी जो है वो डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज की बात नहीं होती। दूसरा, डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज अगर करना होगा आपको तो वो हमेशा इसी तरीके से होगा जिस तरीके से एक कॉम्पिटेंट Court जो है डिक्री पास करता है Dissolve divorce की। तो divorce की डिक्री के थ्रू ही एक मैरिज को Dissolve किया जा सकता है, ना ही Section 125 की प्रोसीडिंग के अंदर। तो ये तो फर्स्ट जो केस गया सिंगल जज बेंच के पास, वहाँ पे उनका ये ओपिनियन था। अब इसकी फिर जो है स्पेशल अपील में जो है ये जो सेकंड वाइफ थी बेसिकली वो चली गई जो है division bench के पास। division bench के पास क्या आर्गूमेंट कहा गया, पहला जो पिटिशनर के साइड से मतलब जो सेकंड वाइफ थी उनकी तरफ से ये आर्गूमेंट रखा गया कि जो फर्स्ट वाइफ के साथ जो मैरिज थी वो Dissolve हो गई क्योंकि उनको बीच में कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है, उन्होंने एक अपना अमाउंट लिया, हस्बैंड से वो अलग हो गई, अलग रह, रह रही थी और उन्होंने दूसरी भी शादी कर ली। तो दूसरी शादी करने की वजह से जो है वो अब मेंटेनेंस क्लेम नहीं कर सकती अपने हस्बैंड से। देन यहाँ पे जो रिस्पोंडेंट थी मतलब फर्स्ट सेकंड वाइफ जो थी यहाँ पे बेसिकली अगर हम बात करें, सॉरी फर्स्ट वाइफ जो थी उनकी अगर हम बात करें तो उन्होंने कहा कि हमारे बीच में मैरिज कोई Dissolve नहीं हुई क्योंकि हम 125 में हमने कॉम्प्रोमाइज़ किया था, तो 125 किसी भी तरीके से मैरिज को Dissolve नहीं करता है। और यहाँ पे उन्होंने ये भी कहा कि हमने कोई भी सेकंड मैरिज नहीं करी क्योंकि सेकंड मैरिज का यहाँ पे कोई प्रूफ नहीं है, ये जो हमारे ऊपर एलिगेशन है ये वेग इन नेचर है। ठीक है, तो ये जो सारा जब मामला पूरा सुना गया Allahabad High Court के division bench के द्वारा, तो Allahabad High Court ने अपना फाइनल जजमेंट सुना है। उन्होंने कहा कि जो उषा देवी हैं, उषा देवी और भोजराज सिंह के जो मैरिज है वो कभी भी Dissolve नहीं हो सकती अंडर Section 125 में। अगर उन्होंने उसको मान लीजिए डिसोल्यूशन के लिए चले भी गए हैं, पार्टी एग्री भी कर गए हों, यहाँ पे Court ने ये भी कहा कि अगर पार्टी एग्री भी कर जाते हैं तब भी उनके बीच में मैरिज जो है वो 125 में Dissolve नहीं हो सकती, क्योंकि 125 बहुत ही नैरो प्रोविज़न है, ये सिर्फ और सिर्फ बात करता है मेंटेनेंस की, ना ही डिसोल्यूशन मैरिज की ये बात नहीं करता है। ठीक है, क्योंकि ये एक मेंटेनेंस का प्रोविज़न है, तो मेंटेनेंस के प्रोविज़न में आप divorce नहीं कर सकते। ठीक है, पार्टी एग्री हो तब भी यहाँ पे ये चीज़ नहीं हो सकती है। फर्स्ट वाइफ के पास राइट है फैमिली पेंशन का, ठीक है, इसको ख़त्म नहीं किया जा सकता, इन्फर्ड नहीं हो सकता ये with and her subsequent marriage if any, अगर उसने कोई दूसरी मैरिज भी करी है could not be ground for denying the family pension. अगर उसने कोई दूसरी मैरिज भी करी है तब भी उसका जो राइट है फैमिली पेंशन का वो डिनाई नहीं किया जा सकता। तो ये बेसिकली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट थी जो आपके लिए और आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके लिए एक छोटी सी और इन्फॉर्मेशन है कि जुडिशरी का रामबाण कोर्स LegalStix लेकर आया है। इस कोर्स को बड़े ही रीजनेबल प्राइस पर आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। 21,999 सिर्फ इस कोर्स की फ़ी है, लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे तो आपको 20% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। मेरा कोड है के आर के ट्वेंटी और इसको अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको 20% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट यहाँ पे मिलता है। कोर्स को परचेज करने के लिए सारी डिटेल आपको हमारी वेबसाइट में कोर्स सेक्शन में मिल जाएगी। फर्दर डिटेल के लिए आप हमें कॉल भी और ईमेल भी कर सकते हैं। ऐसी ही इंपॉर्टेंट लीगल अपडेट पाने के लिए हमारे सारे सोशल मीडिया हैंडल को फॉलो करें और हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। मिलते हैं इसी इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.